Hello and welcome Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं जीके के क्वेश्चन सीरीज। आज हम स्टार्ट करेंगे, क्वेश्चन है 1252 से। क्वेश्चन क्या है? On which particular date the rate of rotation of the earth on its axis is highest. तो इसका राइट आंसर है it never change. तो जो रोटेशन है वो कभी चेंज नहीं होती है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What does the rising of the evening star indicate. तो rising of the evening star क्या इंडिकेट करता है? वो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ पोल या साउथ पोल। तो इसका राइट आंसर है वेस्ट, पश्चिम को ये इंडिकेट करता है। तो आपको पता है इवनिंग सूर्य कहाँ से निकलता है? ईस्ट से निकलता है, वेस्ट में छुप जाता है। नेक्स्ट है which of the following are the most abundant constituent on of earth crust. Limestone, sandstone या फिर इग्नियस रॉक या फिर सेडिमेंट्री रॉक्स। तो इसका राइट आंसर है इग्नियस रॉक्स, जो आग्नेय जो चट्टाने हैं, ठीक है न। जैसे राइज उस पे क्वेश्चन था एक, जैसे मैंने बताया अभी, राइजिंग स्टार जो इंडिकेट करता है, इवनिंग स्टार जो इंडिकेट करता है वो वेस्ट को इंडिकेट करता है। और वैसे जो कंट्रीज है, देखो राइजिंग सन कंट्री किसको बोला जाता है? वो जापान को बोला जाता है। और सनसेट, सनसेट जो कंट्री बोला जाता है वो किसको बोला जाता है? वो नॉर्वे को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the earth temperature at its core is about. जो अर्थ का जो कोर है वहाँ पे कितना टेम्परेचर है, वो है 2000 सेल्सियस, ठीक है, 2000 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है equinox in 2008 occurred on. तो इसका राइट आंसर है twenty March and thirty twenty three third September. देखो क्वेश्चन, जो दिन और रात जो होते हैं वो बराबर कब होते हैं? वो बराबर होते हैं 21 मार्च और 23 सितंबर को। ये आपने याद रखना है, दिन और रात कब बराबर होते हैं? 21 मार्च और 23 सितंबर को। और 22 जो दिसंबर होता है उस दिन सबसे छोटा जो दिन होता है और सबसे लंबी रात होती है। और 21 दिन, 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है और सबसे छोटी रात होती है। और जो वर्ल्ड योगा डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है 21 जून को ही मनाया जाता है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट है which of the following state in India has the smallest area under forest. Under forest पूछा हुआ है, ठीक है, तो ये है हरियाणा।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट है which of the following soil group is also known as regur. Regur जो सॉइल है वो फॉरेस्ट सॉइल, ब्लैक सॉइल या फिर लेटराइट या फिर एलुवियल। तो इसका राइट आंसर है ब्लैक सॉइल, काली मिट्टी। जो कॉटन या कपास जो होता है वो काली मिट्टी में ही उगाया जाता है। नेक्स्ट है which of the following separates India from Sri Lanka? Palk Strait या फिर मैकमोहन, रेड क्लिफ या फिर गाजा स्ट्रिप। तो ये भी आपको पता होगा, ये है पाक स्ट्रेट। ठीक है, पाक स्ट्रेट इसको सेपरेट करता है। और एक और है way of Mannar, bay of Mannar या मन्नार की खाड़ी और पाक स्ट्रेट श्रीलंका को भारत से सेपरेट करता है। मैकमोहन लाइन क्या है? ये इंडिया और चाइना के बीच की लाइन है, बाउंड्री लाइन है। और रेड क्लिफ जो है वो पाकिस्तान के साथ है। ठीक है, और डूरंड जो लाइन है वो अफगानिस्तान के साथ है इंडिया की। और गाजा स्ट्रिप कहाँ पे है? ये इसराइल में है। नेक्स्ट क्या है? The longest shore line in along the state of. तो सबसे लंबी जो शोर लाइन है वो है गुजरात की और then Andhra Pradesh की, ये भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following island is situated in Arabian Sea. कौन से आइलैंड है? ये है लक्षद्वीप, लक्षद्वीप आइलैंड। और इंदिरा पॉइंट क्या है? ये इंदिरा पॉइंट कहाँ पे है? ये है अंडमान निकोबार में, जो कि साउथ ईस्ट साउथ में आ, इंडिया का पॉइंट है। और नॉर्थ में क्या है? इंदिरा कॉल है। ठीक है, वो कहाँ पे है? ये है जे एंड के में। और वेस्ट में क्या है? वेस्ट में है सरक्रीक, जो कहाँ पे है? वो गुजरात में है। और ईस्ट में कौन सा है? वो है वालांगू। वालांगू ये कहाँ पे है? ये है अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट है oyster farming is practised in, तो ये है जापान में ये होती है। नेक्स्ट है the territorial water of India extend up to, ये है बारह नॉटिकल मील, तो ये भी पता होना चाहिए आपको। और एक नॉटिकल मील जो होता है वो कितने किलोमीटर के बराबर होता है? वो होता है वन पॉइंट एट किलोमीटर के बराबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The islands that lie between India and Sri Lanka, तो ये है रामेश्वरम, कहाँ पे है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है which Indian state is not bisected by the Tropic of Cancer. <clears throat> तो इसका राइट आंसर क्या है? उड़ीसा। ठीक है, राजस्थान, गुजरात, वेस्ट बंगाल से होते हुए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है। एट स्टेट मैंने आपको बताया कौन कौन से हैं जहाँ से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है। और एक क्वेश्चन और है, जहाँ कौन सा कॉन्टिनेंट ऐसा है जहाँ से इक्वेटर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और कैप्रिकॉन ये तीनों की तीनों लाइनें जाती है, वो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट। ठीक है, ये भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है which of the following towns lie in the north of the Tropic of Cancer? Allahabad, Patna, Jhansi या फिर ऑल ऑफ the above. तो यह भी आपको पता है, ऑल ऑफ the above इसका राइट आंसर है। पटना का है बिहार, इलाहाबाद या प्रयागराज उत्तर प्रदेश, झांसी भी उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है the southern most point of Indira Indian territory is, तो इसका राइट आंसर है इंदिरा पॉइंट। तो जैसे मैंने बताया साउथ का जो है वो है इंदिरा पॉइंट, नॉर्थ का जो है वो इंदिरा कॉल, ईस्ट का जो है वो वालंगू और वेस्ट का जो है वो सर क्रीक। ठीक है, नेक्स्ट है which of the following state has a common boundary with Bangladesh? तो मिजोरम, मेघालय या त्रिपुरा, ये तीनों के तीनों है, तो इसका option number D. Next the Nilgiris are part of the, Nilgiri किसका पार्ट है? देखो नीलगिरी आपको ये पता होना चाहिए कि पहले है कहाँ पे। नीलगिरी जो है वो आ, केरला, तमिलनाडु या वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट पे जहाँ मिलता है उस वहाँ पे है नीलगिरी की पहाड़ियाँ, तो यह है वेस्टर्न घाट। ठीक है, और वेस्टर्न घाट को महाराष्ट्र में क्या बोला जाता है? उनको बोला जाता है सह्याद्री। ये आपने याद रखना है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है who held the office of the vice president of India for two full terms? तो ऑप्शन क्या है? वी डी जत्ती या फिर हिदायतुल्ला या राधाकृष्णन या वी वी गिरी। तो इसका राइट आंसर है सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, जो हमारे फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं। नेक्स्ट है the constituent assembly of India held its first meeting. तो जैसे मैंने बताया था आपको फर्स्ट मीटिंग कब हुई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, हुई थी 9 दिसंबर 1946 को।
नेक्स्ट है whom did the constitute assembly elect as its permanent chair chairman तो देखो आपने यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे लिखा है परमानेंट चेयरमैन। तो परमानेंट चेयरमैन कौन थे? वो थे राजेंद्र प्रसाद। लेकिन अगर यहाँ पे ऐसा होता कि फर्स्ट चेयरमैन कौन थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, वो थे सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, सच्चिदानंद सिन्हा इसके फर्स्ट थे, लेकिन वो नॉन परमानेंट थे। परमानेंट जो चेयरमैन बने थे वो बने थे Rajendra Prasad. One nautical miles is equal to, जैसे मैंने आपको बताया, one point eight five two kilometre, one nautical mile. Next है which of the following is a riverine port, कौन सा है? कोलकाता है, मद्रास, बॉम्बे, कोचीन। तो इसका राइट आंसर है Kolkata. Next the highest Indian peak, तो इसका राइट आंसर है, देखो एवरेस्ट कहाँ पे है? नेपाल में है, जिस, जिसको नेपाल में क्या बोला जाता है? सागर माथा भी बोला जाता है। गॉडविन ऑस्टिन जे एंड के, ठीक है, option number B is the right answer. Second highest peak in the world, सबसे टॉप पे है एवरेस्ट, देन गॉडविन ऑस्टिन या फिर के टू इसको बोलते हैं। कंचनजंगा थर्ड हाईएस्ट पीक है जो कहाँ पे है? सिक्किम में है, और नंगा पर्वत जो है वो उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है national highway number one link Delhi to Amritsar, option number A, Delhi to Amritsar. Next question देखो, which of the following statement is true, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? Solar eclipse occur when the moon come between sun and earth, तो यही इसका राइट आंसर भी है। नेक्स्ट है India has about six lakhs village, तो ये भी इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। यहाँ से आगे नेक्स्ट वीडियो।